हैलो दोस्तों नमस्कार आच्छत पे काम कुछ नहीं हुआ दोस्तों नीचे पानी बानी डाले हैं प्लांट में आशुवा-सुवा ही दिमाग खराब हो गया था जो हमारे वगल में टुक टुक के पापा नहीं है उनिस है न तो बहुत दूसरे दिमाग की आदमी है परसान करते हैं जमीन यहां पर ले लिए है जितना हम लोगों का जमीन था उतना ही जमीन उनका भी था तो दो लोग लिए है उस जमीन को एक यादों है और एक तुक-तुक के पापा तो हमारे जिसे की जैमीन के सामने नो जो हमारा वहां बाहर पैखाना बना है उसके एक बित्ता अंदर की तरफ एक बार धलया करवाए थे वो आप लोगों से हम बताए थे बेटी को हम पहुचाने गए थे वहां को सामभी बड़ी वाली बेटी को तो ये धलया चिप्पे से क ना थे कोई सड़क का जमीन थोड़ी न छोड़ेगा इस तरह से बच्चे उनके है आते हैं घर में हम बहुत लोगों को मानते हैं यहां पे वो लोग सो भी जाते हैं और वो लोग तापना हाजबेंट वाइब दुकान अपना देखते हैं लेकिन हम लोग बच्चों को आ दिये थे मिस्तरी बुलबा के दिवाल भी ले से बर्दास नहीं होता है तो हम लोग दिवाल भी वह तोड़ दिये थे फिर पूरा नहीं तूटा था लेकिन दो तीन रद्दा तोड़ दिये थे आज अब उसी पर साकी लोकिल कोई आ जाता है जैसे उनका समान ही उतरता है तो हम बोलते हैं उतरवा दीजिए फिर अपना सा चलता है कि क्या यहां बिखता है तो आप हमारे सामने कूलर उलर लाके रख देंगे तो कैसे पता चलेगा कि मेरे हां का बिखता है तो हम बोले नहीं अपने ममी से कहें तो ममी बोली नहीं एक बार रखेंगे तो पूरा वो पूरा आदत बना लेंगे पूरा तुम्हारे द करता है उनके की सब हमारे दूआर पे खड़ा करता है हम कुछ नहीं बोलते और जो दीवाल तोड़े हैं वह उसी दीवाल के सारे साइकल बहुत लोगों खड़ी कर देते हैं अब वही खड़ी करवा दिये थे कल तो हमें गुस्ता लगा हम चले गए वहाँ पे तो हम बोले कि कि यही अनु बोले थे कि यहाँ पे खड़ी करने के लिए तो हम लोग यहाँ पे हम खड़ी कर दिये तो और हम उससे पूछे थे कि आनु कौन खड़ी किया तो वह बोला कि नहीं हम नहीं खड़ी किया है जूट बोल दिया वो तो फिर इनसे सूब अपने हस्मेंड से बोल और तो फिर मेरे हजबेंड कहें कि तुम यहाँ दीन भर रहती हो तुम अपना समझा करो हमसे मत कहो वो न ज्यादा उलजते नहीं किसी से न जान गए कितनी बार उसे समझा है वो ऐसा इंसान है कि जल्दी समझता भी नहीं दोस्तों तो जो मेरे पार्टनरी में है हम बोले आ है तो फिर अब जब हम नहीं बोलेंगे तो वह बहुत ज्यादा जिसे गलती करते हैं दोस्तों बहुत दिमाग में टेंसन होता है कोई भी चीज़ अगर अब बीगड़ जाता है तो तो बनवाने में भाई टाइम लगता है और पैसा भी लगता है कोई तो पैसा देगा नह पाने के लिए नुक्सान तो कर देंगे यही बात थी टेंसन था अजबन भी दिमाग उनका भी गुस्सा उनके उपर बहुत लगता इसी चीज के लिए कि क्यों नहीं अब वो पहले से किसी से जादा जगडा नहीं करते हैं उल्जते नहीं तो अब थोड़ी न उल्जेंगे अब जो कहना है हम ही कहते हैं दोस्तों इसलिए सोय थे मन नहीं किया वीडियो बनाने का च्छत पर भी नहीं गें पानी बानी डलना था आज वो भी नहीं किये साफ सफाई करने के लिए साम को यही फाल लगाना बेटी आई तो हम गये बोलों मेरे साड़ी में फाल वो प्रेस करतो मेरा फाल साफ की यह थी प्रेस की है एक पीली साड़ी लाए थे एक खरी अब उसके बारे में सोच के दिमाग क्यों टेंसन करना इससे में टुक्टुक और उसकी बाहर नहीं है नानी की आ गए है क्योंकि उसके घर भी ना उनके खड़ा हुआ था उनकी मॉमी टुक्टुक की दोलों बहने सब गए है अपने वहाँ नानी के घर तो जिसे की टुक्टुक के दादा भी नहीं है दोस्तों ना इसलिए आप चानते हैं बस्पन में ही जो है टुक्टे खराब करेंगे तो ये मेरी ही कलती है हमागी अपना काम भी नहीं कर सकेंगे लोग तो आपको वहाँ से भी दबाने की कोशिस करते हैं जहां आपकी हुकूमत चलती है मस सोचो की जमाने को क्या गवारा है मंजिल भी तुम्हारी है, रास्ता भी तुम्हारा है रास्ता तो हमने बना लिया है, कल मंजिल भी मिल जाएगी और स्लो भरी है ये राह, एक ना एक दिन जरूर रंग लाएगी एक ना एक दिन सब को हैरान कर देगी इतना बदलाव लानी है हमें जिंदगी में अपने ठीक है दोस्तों नमस्कार वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करिएगा